हेलो जेलरों, वेलकम तो असाय एजुकेशन, आज हम कर रहे हैं पोएम दस्क्वेरल, इंग्लिश बुक ग्रेड 7 से, इसकी क्वेशन आंसर्स और एक्सराइस से, सबसे पहला पार्ट है वर्किंग विद दस्क्वेरल, वो अनक्वेशन मार्क फोर टेल, पोएट ने स्क्वे आप उसको ड्रॉ करके, इस तरह से पनाव कि वो ग्राउंड पर पैठी हुई है, तो उसकी टेल उस टेम पर कैसी दिखती है, आंसर है, तो पोएट से इस स्क्वेरल वो a question mark for tail, as the tail of the squirrel, curled in a way, that it appears like a question mark, कभी भी आप इलहरी को देखो, आप हमेशा देखोगे कि उसकी टेल जो है, वो इस तरह से folded होती है, जैसा लगता है question mark है, तो पोएट ने जो है, यही बताया है कि जो tail है squirrel की, वो almost इस तरह से curled होती है, कि वो एक question mark की form में लगती है, और अगर हम picture को धियान से देखे, as we can, per picture, we can clearly see the tail of the squirrel is in the form of question mark or hook, either आप उसको hook की form में का हो, या question mark की form में आपको picture में automatically idea लग रहा है कि हाँ, जो squirrel है, जो tail है, वो इक question mark की form में, do we usually say that an animal wears a tail, हम क्या ये कहते है कि हमेशा जो animals से वो tail को पहने रहते है, what do we say, हम क्या कहते है, अब ये सोचना है आपको, think, does an animal wear a coat, कि animal coat पहने रहते है, consult dictionary if you like and find out how wear is used in different ways, अब आपको निश्रही से consult करके ये बताना है, या अगर आप चाहो तो पता करके ये बताओ, कि जो wear word का स्तमाल है, वो कैसे अलग अलग परीकों से होता है, तो इसका answer है कि no, usually we don't say that animal wears a tail, हम ऐसे नहीं कहते हैं कि animal के tail पहने हुए है, instead we say animal has a tail, हम ये कहते हैं कि animal के tail होती ह According to the dictionary, the word wear is used to mean something that is used to cover, wear का मतलब क्या हुए निश्रही कि अनुसार कि कोई चीज ऐसी जिसको हम cover करने के लिए इस्तमाल करते हैं, जैसे we wear clothes, हम कपडे पहनते हैं, पहनने का मतलब कि हम अपनी body को cover करने के लिए कपडे पहनते हैं, लेकिन जानवरों की body cover करने के लिए tail नह who is teasing whom, how, उसको tease करना और play करना पसंद है, अब कौन किसको tease कर रहा है, चिड़ा रहा है और कैसे, we like to tease and play, here the poet is teasing the squirrel, जो poet है, वो squirrel को tease कर रहा है, the poet will approach the squirrel and as soon as he nears the squirrel, it runs अभी in a different direction, poet जो है, वो squirrel को 31 से पीछे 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 उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे हो उसके बिल्कुछ पास आते हैं, वो एकदम से दूसरे direction में भार जाते हैं, तो यह आपके इस poem के question answer से, आपको अच्छे लगे समझ में आए, subscribe करो हमारा channel, asa education, bye